अच्छा एक स्टॉक देखते हैं ज़रा, एक बार ट्रेंट का चार्ट लेकर आइए और ट्रेंट में अब लगातार पिछले करीब सत्रह में से पंद्रह दिन अब गिरावट और एक स्टॉक जो 8300 के हाई तक गया था वहाँ से 7100 तक। ये नॉर्मली ट्रेंड होता है जब भी स्टॉक्स इंडेक्स में आते हैं उसके बाद उनमें थोड़ी सी नॉर्मली गिरावट आती है और थोड़े नंबर्स भी हैं इसके, आई थिंक नवंबर में, उससे पहले थोड़ी सी प्रॉफिट बुकिंग यहाँ पर आ रही है। लेकिन बात करते हैं एक स्टॉक की जिसने आज मार्केट को बचाया है, लिटरली पूरी लाली के बीच एक शेयर जो छः परसेंट से ज़्यादा की तेज़ी में है वो है लार्सन एंड ट्यूब्रो, आज का हीरो ऑफ द डे। क्यों हो रही है ये तेज़ी और क्या यहाँ से आगे और भरोसा बढ़ेगा? विवेक को जोड़ते हैं। विवेक, मार्केट में काफ़ी बज़ चल रहा था कि शायद नंबर ख़राब होंगे, गाइडेंस ख़राब होगी, तो कुछ तो इसका इम्पैक्ट आ गया, लेकिन क्या आगे के लिए आउटलुक पॉजिटिव लग रहा है?
वेल, आप डिस्कस करते हैं, you know जैसे आपने बोला था मार्केट का एक्सपेक्टेशन था कि गोइंग इनटू Q2 क्या था बिगेस्ट वरी कि ये जो ऑर्डर इनफ्लो गाइडेंस दिया है दस टके का, can L and T meet that, वो एक वरी था। दूसरा कंसर्न था इंडियन गवर्नमेंट केपेक्स H1 में बिल्कुल भी नहीं था, ऑर्डरिंग एक्टिविटी, टेंडरिंग एक्टिविटी बिल्कुल नहीं था। और दूसरा जो बड़ा वरी था वो था कि Saudi Aramco and Middle East West Asia का जो केपेक्स है वो स्पेंड्स कम हो रहे थे, तो उसका काफी वरी था going into Q2। But management ने कल सबसे सब वरीज के ऊपर सफाई दी है और उसके कारण आप अगर देखेंगे number one project and manufacturing guidance जो है उसका कोर मार्जिन एक्सपेक्टेशन था 8.25 फॉर द ईयर, 7.6 आया, कम आया है बट 20 बेसिस पॉइंट्स बढ़ा है on a year on year basis. ये एक इंपॉर्टेंट चीज है। Number two, order inflow H1 के लिए अस्सी हजार करोड़ आया जो वेरी स्ट्रॉन्ग है, much above what the street was anticipating. Street का एक्सपेक्टेशन बिटवीन 40 टू 60,000 करोड़ था। अगर आप देखेंगे गाइडेंस, जितने भी गाइडेंस दिया था order inflow of 10%, top line 15%, वो सब कुछ कंपनी ने रिटेन किया है despite all of the worries जो हमने अभी डिस्कस किया। ऑर्डर बुक आप देखिए L&T का, L&T का ऑर्डर बुक 5 लाख करोड़ के ऊपर है, very very strong order book. And along with that एक बहुत ही इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट हुआ है Q2 में। अब तक पिछले कई सालों L&T कोई भी इंडिया में थर्मल पावर प्रोजेक्ट के लिए बिड नहीं कर रहा था। अब L&T ने स्पेसिफिकली सेलेक्ट प्रोजेक्ट्स के लिए बिड करना शुरू किया है और ऑलरेडी पिछले क्वार्टर में वो लोएस्ट बिडर रहा है, L1 स्टेटस रहा है एनटीपीसी के थोड़े पावर प्लांट्स बिल्डिंग करने के लिए। तो ये सब चीज़ों के बारे में कंपनी ने सफाई दी अर्निंग्स कॉल में, अर्निंग्स के बाद। एंड उसके बाद अगर आप अर्निंग्स थेमसेल्व्स देखोगे तो अर्निंग्स अबव एक्सपेक्टेशंस था, हमारा जो पोल था उससे कई बड़ा था। प्रॉफिटेबिलिटी का एक्सपेक्टेशन था कि फ्लैट होगा ईयर ऑन ईयर बेसिस, अगर आप देखोगे तो प्रॉफिट्स ऑलमोस्ट 5.4% ऊपर चला है। उसके बाद अलॉन्ग एक्सपेक्टेड लाइंस अगर आप देखोगे order prospects, order prospects company ने दिया है 8.1 लाख करोड़ का ऑर्डर प्रॉस्पेक्ट्स है और उन्होंने कहा है इंडिया में private as well as government capex का स्पेंडिंग H2 में बड़ा होगा।
8.1 ट्रिलियन में से ओवर 50 परसेंट उनको डोमेस्टिक विजिबिलिटी दिख रहा है। एंड अलॉन्ग विद दैट उन लोग बोल रहे हैं कि जो सेगमेंट में उन लोग प्रेजेंट है मिडिल ईस्ट वेस्ट एशिया में, वहाँ पे कोई स्पेंडिंग की कमी नहीं हुई है। तो काफ़ी सफाई मिला है। नो वंडर देन आज स्टॉक अगर आप देखोगे one of the top gainers as far as the Nifty is concerned.
Okay okay, तो ये फिलहाल आपके लिए वजह कि क्यों L N T out perform कर रहा है और आगे क्या कारण रहेंगे इस आउट परफॉर्मेंस के जारी रहने के। शुक्रिया विवेक इस अपडेट के लिए। खरीदा क्या आपने आशीष जी स्टॉक को आज?
अच्छा, तो हमारे पास ऑलरेडी L&T एक अच्छा खासा होल्डिंग हमारी बनी हुई थी। आ, आ, अच्छी बात ये रही कि जब ये पिछले एक डेढ़ महीने से थोड़ा अंडर परफॉर्म कर रहा था, प्रॉफिट बुकिंग चल रही थी, तब भी इसमें हमने कोई पोजीशंस कम नहीं की और हमारा एक अच्छा खासा एलोकेशन L&T के अंदर बना हुआ है। और L&T नहीं, L&T के साथ साथ सीमेंस, एबीबी और त्रिवेणी टर्बाइन, इस तरह के जो कैपिटल गुड्स का जो पूरा प्ले है वो हमारे पास है और हम आज भी इस पे काफी पॉजिटिव व्यू रखते हैं। और जिस तरह से L&T की एक ऑर्डर बुक अब 5 लाख करोड़ के आसपास की ऑर्डर बुक है, आई है, साथ ही साथ आप देखेंगे कि जो सिग्निफिकेंट ऑर्डर बुक है वो इंटरनेशनल ऑर्डर्स के फॉर्म में आई है। तो ये एक बहुत ही स्ट्रॉन्ग ट्रेजेक्टरी इंडिकेट कर रहा है, ना, ना सिर्फ डोमेस्टिक मार्केट के लिए बट इवन इंटरनेशनल मार्केट से भी ऑर्डर बुक काफी स्ट्रॉन्ग है। तो मुझे लगता है कि एक, जैसे अनुज ने कहा, चार हजार, चार हजार दो सौ के लेवल वो शायद बहुत ही जल्द L&T के स्टॉक में देखने को नजर आ सकता
बट आशीष, L&T में मतलब कैपिटल गुड्स में ही आप आप सिर्फ L&T में कमिटेड हैं या फिर आपने थोड़ी स्प्रेड रखी है टुवर्ड्स ABB, सीमेंस में भी या फिर कमिंस में भी? आ, इस बात के मद्देनज़र कि प्राइस डैमेजेस वहाँ भी हुए हैं, सारे स्टॉक्स टू हंड्रेड के नज़दीक ट्रेड करते हुए।
है। बिल्कुल, तो वीरेंद्र हम सीमेंस पे भी काफी पॉजिटिव हैं, एबीबी पे भी काफी पॉजिटिव हैं। हमारे मानना है कि ये जो अभी रिसेंट प्राइस करेक्शन हुआ, ये बहुत ही अच्छी अपॉर्चुनिटी आपको दे रहे हैं इन स्टॉक्स के अंदर में एंट्री बनाने के लिए, क्योंकि आप देखेंगे जो टेलविंड सेक्टर की है वो बहुत पॉजिटिव है, ऑर्डर बुक काफी अच्छी है इन कंपनीज के अंदर में, और साथ साथ जिस तरह से हम देख रहे हैं इलेक्ट्रिफिकेशन पे काम हो रहा है, रेलवेज पे काम हो रहा है, पावर सेगमेंट के अंदर में काम हो रहा है, ये जो कंपनीज है सीमेंस, एबीबी, हिताची एनर्जी या L&T, ये बड़े बेनिफिशियरी रहेंगे। और इन्हीं की प्रॉक्सी जो कंपनीज है, जैसे कि हम अपार इंडस्ट्रीज की बात करते हैं, केआई इंडस्ट्रीज की बात करते हैं, इन सबको भी इसका काफी एडवांटेज देखने को मिलेगा। तो हम अपनी जो पोजीशन हमने जो मेंटेन रखी थी पहले भी, वो अभी भी इसमें मेंटेन है, इसमें कोई भी प्रॉफिट बुकिंग या सेलिंग हमने अभी तक नहीं की।
स्टॉक्स जहां पर अभी भी पोजीशन है, लेकिन बेसिकली कैपिटल गुड्स को लेकर भरोसा है और वो भरोसा आगे भी कायम रहेगा। एक सेक्टर लेकिन जहां पर एक बड़ा शेकआउट हुआ है, कुछ देर पहले हम इसकी बात कर भी रहे थे, आईटी इंडेक्स देखिएगा तीन परसेंट नीचे, जहां पर इस मार्केट के टर्न अराउंड में आईटी का एक बहुत बड़ा योगदान भी रहा था। आज बस एक खबर आई कैपजेमिनी की, स्टॉक फिसलने लगा। ऐसा क्या कहा है कैपजेमिनी ने, आ, वो समझ लेते हैं।